StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Arabian and Iranian travellers, welcome to StudyIQ IAS. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, प्राचीन काल से ही विदेशियों में भारत की नॉलेज के प्रति आकर्षण रहा है। भारतीय ज्ञान के प्रति आकर्षित होकर कई ग्रीक, पर्शियन और अरबी यात्री समय-समय पर भारत की यात्रा करते रहे हैं। इन्हीं में से कुछ थे अरबी यात्री, जिन्होंने अरब वर्ल्ड में इस्लाम के उदय के बाद भारत की यात्रा की। आज हम आपको ऐसे ही कुछ यात्रियों से मिलवाने वाले हैं जिन्होंने 9वीं सदी से लेकर 14वीं सदी के बीच भारत की यात्रा की थी। इन यात्रियों ने भारत में जो कुछ भी देखा, सुना, उसे उन्होंने अपने ट्रैवल मेमोआ में लिखा। उनके ये यात्रा संस्मरण तत्कालीन भारत के बारे में अमूल्य जानकारी प्रदान करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस हिस्टोरिकल जर्नी को। सुलेमान अल्ताजीर। सुलेमान, जिन्हें सोलोमन द मर्चेंट भी कहा जाता है, 9वीं सदी के मुस्लिम व्यापारी, यात्री और लेखक थे। सुलेमान ईरान के सिराफ के रहने वाले थे। उन्होंने भारत और चीन की यात्रा की थी। उन्होंने अपने यात्रा संस्मरणों को अखबर अल सिन व अल हिंद नाम से पब्लिश किया था। सुलेमान ने अपने यात्रा संस्मरणों में उत्तर भारत के गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी के शासक मिहिर भोज और बंगाल के पाल शासकों का उल्लेख किया है। उन्होंने पाल शासकों को भारत के शक्तिशाली राज्यों में से एक बताया है, परंतु उनके अनुसार भारत का सबसे बड़ा और शक्तिशाली राज्य मिहिर भोज का था, जिसके पास एक बहुत बड़ी सेना थी। उसकी कैवलरी आर्मी दुनिया की सर्वश्रेष्ठ घुड़सवार सेनाओं में से एक थी। सुलेमान के अनुसार मिहिर भोज भारत में इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु था। सिंध और मुल्तान के मुसलमान उसके हमलों से हमेशा डरते रहते थे। आइए अब हम 10वीं सदी में बागदाद से भारत की यात्रा पर आए अल मसूदी के भारत संबंधी विवरण को देखते हैं। अल मसूदी, अरब के स्कॉलर अल मसूदी एक प्रसिद्ध जियोग्राफर थे। वे 915 से 916 सीई के आसपास बागदाद से भारत आए थे। उनकी मृत्यु 965 सीई में मिस्र में हुई थी। उनका यात्रा विवरण मुरूज अल जहान नाम से प्रसिद्ध है। अल मसूदी ने संभवतः गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक महिपाल 910 से 940 ईस्वी के शासनकाल के दौरान गुजरात की यात्रा की थी। उन्होंने गुर्जर प्रतिहार शासकों को अल गुर्जर एवं राजा को बौरा कहा था। बौरा दरअसल गुर्जर प्रतिहार शासकों की उपाधि आदिवराह का ही बिगड़ा हुआ रूप है। अपने यात्रा वृत्तांत में अल मसूदी ने राष्ट्रकूट एवं प्रतिहार शासकों के बीच संघर्ष की जानकारी दी है।
अल-मसूदी अपने ट्रैवल अकाउंट में लिखते हैं कि गुर्जर प्रतिहार राजा की सेना के चार अंग थे, जिनमें से प्रत्येक अंग में सत्तर से नब्बे हजार के बीच सैनिक होते थे। इन राजाओं के पास दुनिया के सर्वश्रेष्ठ घुड़सवार सैनिक थे। राष्ट्रकूट राज्य के बारे में बताते हुए वे लिखते हैं कि राष्ट्रकूट राज्य की महिलाएं पर्दा नहीं करती थीं। आइए अब हम देखते हैं कि ग्यारहवीं सदी में महमूद गजनवी के भारत पर हमले के दौरान उसके साथ आए अलबरूनी के भारत के बारे में क्या विचार थे। अलबरूनी भारत आने वाले अरब यात्रियों में अलबरूनी प्रमुख थे। वे 1025 सीई में महमूद गजनवी के सोमनाथ पर आक्रमण के समय भारत आए थे। हालांकि उन्होंने अपने संस्मरणों में महमूद गजनवी का बहुत कम उल्लेख किया है। यहां रहते हुए अलबरूनी ने एस्ट्रोनॉमी, संस्कृत तथा केमिस्ट्री आदि सब्जेक्ट्स का अध्ययन किया था। अलबरूनी ने अपनी बुक तहकीक हिंद या किताब उल हिंद में इलेवेंथ सेंचुरी के भारत का चित्र प्रस्तुत किया है। भारतीय समाज के बारे में बताते हुए अलबरूनी कहते हैं कि भारतीय समाज चार वर्णों में विभाजित था। इन जातियों से बाहर के लोग अत्यंज कहलाते थे। उन्होंने अछूतों की आठ श्रेणियों का उल्लेख किया है। इन्हें गांवों और शहरों से बाहर रहना पड़ता था। अलबरूनी के अनुसार तत्कालीन भारतीय समाज में वैश्यों एवं शूद्रों के सोशल स्टेटस में कोई अंतर नहीं था। यदि इनमें से किसी भी जाति के लोग वेदों का अध्ययन करते तो राजा उसकी जीभ कटवा देता था। उनके अनुसार ब्राह्मणों को मृत्यु दंड से छूट थी। ब्राह्मणों के लिए सबसे कठोर दंड देश निष्कासन था। उनके अनुसार किसी ब्राह्मण के विरुद्ध किए गए अपराध से किसी भी प्रकार मुक्ति नहीं पाई जा सकती थी और किसी ब्राह्मण की हत्या करना महानतम अपराध माना जाता था, जिसे व्रज हत्या कहा जाता था। इंडियन फैमिली स्ट्रक्चर के बारे में लिखते हुए अलबरूनी बताते हैं कि भारतीय समाज में पेट्रियार्किक सिस्टम लागू था, जिसमें पिता की संपत्ति का उत्तराधिकारी पुत्र को माना जाता था। उत्तराधिकार के संबंध में महिलाओं के पास सीमित अधिकार थे। अलबरूनी ने हिंदू समाज के रीति रिवाजों और विवाह संस्कार पर भी विस्तार से लिखा है। उनके अनुसार हिंदू समाज में विवाह एक जीवन पर्यंत संबंध माना जाता था। भारतीय समाज में तलाक की कोई व्यवस्था नहीं थी। सामान्यतः विवाह अर्ली एज में ही कर दिए जाते थे तथा जीवन साथी का चुनाव करने में माता-पिता की इच्छा को निर्णायक माना जाता था। वे लिखते हैं कि समाज में अनुलोम विवाह को तो मान्यता प्राप्त थी, परंतु प्रतिलोम विवाह वर्जित था। यद्यपि ब्राह्मणों को अपनी जाति से बाहर विवाह करने की छूट दी गई थी। दोस्तों, यहां हम आपको बताते चलें कि अनुलोम विवाह उच्च जाति के पुरुष और निम्न जाति की महिला के बीच होता था, जबकि प्रतिलोम विवाह उच्च जाति की महिला और निम्न जाति के पुरुष के बीच होता था। अलबरूनी ने अपने संस्मरण में विधवाओं की खराब हालत की चर्चा की है।
विधवा महिलाओं का पुनर्विवाह नहीं होता था। पति की मृत्यु के बाद या तो महिलाएं सती हो जाती थीं या उन्हें अपना शेष जीवन कष्टों और सामाजिक प्रतिबंधों के बीच गुजारना पड़ता था। अलबरूनी के अनुसार भारत के लोग रामनवमी और महाशिवरात्रि फेस्टिवल्स को धूमधाम से मनाया करते थे। अलबरूनी लिखते हैं कि भारतीय विदेशियों के प्रति बहुत ही संकीर्ण सोच रखते थे। भारतीय विदेशियों को म्लेच्छ कहकर बुलाया करते थे। बाहरी व्यक्तियों के साथ किसी प्रकार के खान पान, विवाह तथा अन्य सोशल रिलेशन प्रतिबंधित थे। यहां तक कि यदि कोई वस्तु म्लेच्छों के संपर्क में आ जाती थी तो उस वस्तु को अपवित्र माना जाता था। अपने आप में सीमित रहने के बारे में लिखते हुए अलबरूनी कहते हैं कि बाहर का कोई भी व्यक्ति भले ही उनका धर्म स्वीकार करने के लिए तैयार हो, परंतु भारतीय उसे अपने समाज में सम्मिलित नहीं करते थे। वे कहते हैं कि हिंदुओं का ये दृढ़ विश्वास है कि उनके जैसा कोई धर्म नहीं है, उनके जैसा कोई राष्ट्र नहीं है, उनके राजा के समान कोई राजा नहीं है और उनके विज्ञान जैसा कोई विज्ञान नहीं है। परंतु वे ये भी लिखते हैं कि हिंदुओं के एंसेस्टर्स इतने नैरो माइंडेड नहीं थे। भारतीय राइटिंग सिस्टम के बारे में लिखते हुए अलबरूनी कहते हैं कि भारतीयों को लेखन कला का ज्ञान था, परंतु वे ग्रीक स्कॉलर्स की तरह चमड़े में नहीं लिखते थे। नॉर्थ इंडिया के लोग लिखने के लिए भोजपत्रों का इस्तेमाल करते थे, वहीं साउथ इंडिया के लोग ताड़पत्रों का प्रयोग करते थे। अलबरूनी ने उस दौरान भारत में प्रचलित कई वर्णमालाओं का भी उल्लेख किया है, जैसे मालवा में नागरी स्क्रिप्ट चलती थी, जबकि उत्तर भारत और कश्मीर में सिद्ध मातृका स्क्रिप्ट का प्रयोग किया जाता था। अलबरूनी के अनुसार भारतीय अपनी बुक्स में टाइटल शुरू में लिखने के बजाय अंत में लिखते थे। अलबरूनी ने अपनी बुक में भारतीय विज्ञान के बारे में विस्तार से चर्चा की है। उनका ये विवरण भारतीयों के एस्ट्रोनॉमी, मेडिसिन, केमिस्ट्री, जियोग्राफी और जियोलॉजी से संबंधित है। इंडियन सबकॉन्टिनेंट के जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर के बारे में लिखते हुए वे कहते हैं कि संभवतः यह क्षेत्र किसी विशाल सागर का हिस्सा था जो धीरे धीरे सागर से बाहर निकल आया है। उन्होंने भारत के प्रमुख शहरों और उनको कनेक्ट करने वाले प्रमुख मार्गों का भी उल्लेख किया है। इसके अलावा उन्होंने अपनी बुक में भारत की rivers, soil, drainage system, terrain और सीजन्स के बारे में भी विस्तार से लिखा है। अलबरूनी खुद एक एस्ट्रोनॉमर थे, अतः उनकी सर्वाधिक रुचि इंडियन एस्ट्रोनॉमी प्रिंसिपल्स को समझने में थी। उन्होंने अपनी बुक में यूनिवर्स की संरचना, प्लैनेट्स की सिचुएशन, बारह राशियों और मून के मूवमेंट आदि के बारे में भारतीय सिद्धांतों का विस्तार से उल्लेख किया है। उन्होंने विभिन्न ग्रहों से संबंधित हिंदू बिलीफ्स तथा उनके आधार पर हिंदू धार्मिक संस्कारों और मनुष्य के जन्म एवं पर्सनैलिटी पर इन ग्रहों के प्रभावों की भी चर्चा की है। इसके अतिरिक्त उन्होंने भारतीय सिद्धांतों के अनुसार टाइम कैलकुलेशन की अवधारणा जैसे वर्ष, महीने और दिन आदि की गणना की व्याख्या की है। उन्होंने अपने संस्मरणों में भारतीय एस्ट्रोनॉमी और ग्रीक एस्ट्रोनॉमी का कंपैरेटिव एनालिसिस प्रस्तुत किया है, जिसके तहत उनका मानना था कि भारतीय एस्ट्रोनॉमी के प्रिंसिपल्स ग्रीक एस्ट्रोनॉमी से प्रेरित थे।
भारतीय मेजरमेंट साइंस के बारे में लिखते हुए अलबरूनी कहते हैं कि उस समय भारतीय सुवर्ण, तोला, मासा, यव, प्रस्थ, आड़क, द्रोण आदि वेट एंड मेजरमेंट यूनिट्स का प्रयोग करते थे। अलबरूनी ने भारतीय औषधि शास्त्र चरक संहिता का अध्ययन किया था। उन्होंने भारतीयों द्वारा बीमारियों के इलाज में विभिन्न प्रकार के केमिकल्स के प्रयोग का उल्लेख किया है। साइंस के क्षेत्र में उन्होंने इंडियन स्कॉलर्स के विरोधाभास की कड़ी आलोचना की है। वे लिखते हैं कि इंडियन स्कॉलर्स साइंटिफिक फैक्ट्स और सुपरस्टिशन को साथ साथ लेकर चलते हैं, जिससे दोनों में अंतर कर पाना कठिन हो जाता है। वे इस बात पर भी निराशा व्यक्त करते हैं कि भारतीयों ने अपने पूर्वजों के साइंटिफिक टेम्परामेंट को छोड़ दिया है और नए विचारों के प्रति एक संकीर्ण मानसिकता डेवलप कर ली है। भारत की पॉलिटिकल कंडीशन के बारे में बताते हुए अलबरूनी कहते हैं कि भारतीय राजाओं में राजनीतिक एकता की कमी थी। भारतीय फॉरेन इन्वेडर्स के खिलाफ मिलकर मुकाबला नहीं करते थे, बल्कि भारतीय राजा ऐसे मौकों पर अपने विरोधियों के कमजोर होने पर खुश होते थे और इसे अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी की तरह लेते थे। भारतीय दार्शनिक विचारों को समझने के लिए अलबरूनी ने पतंजलि, गीता, पुराणों और सांख्य दर्शन का अध्ययन किया था, जिसके आधार पर उन्होंने भारतीयों के स्वर्ग, नर्क और मोक्ष संबंधी परिकल्पना का उल्लेख किया है। अलबरूनी भारतीयों के ज्ञान विज्ञान और सोशल कल्चरल नॉर्म्स को अरबियों और ग्रीक से निम्न स्तरीय मानते थे। भारत के बारे में उनके इस दृष्टिकोण का कारण उनका विजेता जाति से संबंधित होने के अभिमान के कारण हो सकता है, क्योंकि स्वाभाविक रूप से विजेताओं द्वारा जीते गए लोगों को हेय दृष्टि से देखा जाता है। आइए अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि चौदहवीं सदी में भारत की यात्रा पर आने वाले इब्न बतूता भारत के बारे में क्या कहते हैं। इब्न बतूता, मोरक्को के निवासी इब्न बतूता मध्यकाल में भारत की यात्रा पर आए सबसे महत्वपूर्ण यात्रियों में से एक थे। इस समय तक उत्तर भारत में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो चुकी थी। इब्न बतूता अफ्रीका, यूरोप और एशिया के कई देशों की यात्रा करते हुए 1334 सीई में भारत पहुंचे थे। इस समय दिल्ली में मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था। मोहम्मद बिन तुगलक इब्न बतूता से अत्यधिक प्रभावित थे। उन्होंने इब्न बतूता को दिल्ली का काजी नियुक्त किया था। 1342 सीई में मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को अपना एम्बेसडर बनाकर चीन भेजा था। 1355 सीई में मोरक्को के सुल्तान के कहने पर इब्न बतूता ने अरबी भाषा में किताब उर रेहला नाम से अपना यात्रा विवरण लिखा था। इब्न बतूता ने रेहला में मोहम्मद बिन तुगलक की पॉलिसीज और उसके व्यक्तित्व के बारे में विस्तार से उल्लेख किया है। उन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के अत्याचारों और उसके विवेकहीन कार्यों का विवरण दिया है।
जैसे राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद चेंज करना, टोकन मनी चलाना और शेखों और काजियों को दंडित करना। हालांकि इब्न बतूता ने मोहम्मद बिन तुगलक की न्यायप्रियता की प्रशंसा की है। इसके अलावा उन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के समय दुआब में अकाल की समस्या, तकवी ऋण का वितरण, साम्राज्य के प्रशासन, गुप्तचर प्रणाली एवं डॉक व्यवस्था का भी उल्लेख किया है। दोस्तों, दरअसल बात यह थी कि दिल्ली का काजी रहने के दौरान इब्न बतूता के संबंध मोहम्मद बिन तुगलक के साथ खराब हो गए थे और मोहम्मद बिन तुगलक ने कुछ समय के लिए उसे जेल में डाल दिया था। शायद इसीलिए इब्न बतूता ने तुगलक के कामों की आलोचना की है। इब्न बतूता ने रेहला में भारतीय अमीर वर्ग के रहन-सहन, सामाजिक रीति रिवाजों और हिंदू जनता के धार्मिक विश्वासों एवं परंपराओं का उल्लेख किया है। उन्होंने सती प्रथा, जाति व्यवस्था और दास प्रथा का विशेष विवरण दिया है। इसके साथ ही उन्होंने दिल्ली की प्रमुख इमारतों, स्कॉलर्स और सूफी संतों की भी चर्चा अपने यात्रा वृत्तांत में की है। इब्न बतूता ने अपने ट्रैवल अकाउंट में भारत को आर्थिक रूप से संपन्न देश बताया है। उन्होंने दिल्ली सल्तनत के land revenue system, agriculture, handicraft industry, trade and commerce आदि के बारे में विस्तार से बताया है। उन्होंने दिल्ली सल्तनत के समय भारत के पोर्ट सिटीज में शिप बिल्डिंग का भी उल्लेख किया है। हालांकि इब्न बतूता का दिल्ली सल्तनत के बारे में विवरण विश्वसनीय है, परंतु उन्होंने कई घटनाओं जैसे राजधानी परिवर्तन और गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु आदि का विवरण अन्य लोगों से प्राप्त सूचना के आधार पर दिया है। ऐसे में बहुत संभव है कि इसे उन्होंने अपने पूर्वाग्रहों के आधार पर लिखा हो। इब्न बतूता ने भारत के बारे में अपने संस्मरणों को भारत में रहने के दौरान नहीं लिखा था, बल्कि भारत से बाहर अपने देश मोरक्को में लिखा था। ऐसे में न तो उन पर कोई दबाव था और न ही लालच। इसलिए मोहम्मद बिन तुगलक के काल की विश्वसनीय जानकारी के लिए उनके द्वारा लिखी गई बुक रेहला एक इंपॉर्टेंट सोर्स के रूप में इस्तेमाल की जाती है। कंक्लूजन। दोस्तों, इस्लाम की स्थापना से पहले भी भारत के अरब और सेंट्रल एशिया के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध थे। इस्लाम की स्थापना के बाद पूर्व के देशों को जानने समझने की प्रवृत्ति में तेजी आई, जिसके बाद कई यात्रियों जैसे सुलेमान अल मसूदी, अल बरूनी और इब्न बतूता आदि ने भारत की यात्रा की। इनके द्वारा लिखे गए यात्रा वृत्तांत से हमें तत्कालीन भारत की राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक स्थिति का विवरण प्राप्त होता है। हालांकि इनकी स्टडी करते समय इंडिविजुअल राइटर के प्रेजुडिसेस, बायसेस को ध्यान में रखने की आवश्यकता जरूर होती है। अन्य कंटेम्प्रेरी सोर्सेज के साथ एनालिटिकल स्टडी करने पर इन ट्रैवलर्स के अकाउंट्स हमारे लिए मिडीवल हिस्ट्री को समझने का एक इंपॉर्टेंट सोर्स बन जाते हैं। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।